Hello everyone, myself Kamlesh Chaudhary, team physics CLC Sikar. आज अपन MINOR TEST SERIES JEE ADVANCED 2022 का जो माइनर टू है वो डिस्कस करने जा रहे हैं फिजिक्स का, जिसके अंदर अपना टॉपिक है circular motion, centre of mass, linear momentum conservation, collision, rotational motion. तो इसके पहले सेक्शन पे आते हैं, सेक्शन बी पे, जिसके अंदर टोटल नाइन क्वेश्चन है अपने। नाइन क्वेश्चन में हर एक क्वेश्चन के फोर ऑप्शंस में से एक से ज्यादा करेक्ट हो सकते हैं। तो उसमें पहले क्वेश्चन पे आते हैं, मार्किंग स्कीम जो पहले थी कि फुल मार्क्स पे प्लस फोर और नेगेटिव मार्किंग माइनस वन है। तो फर्स्ट क्वेश्चन में हमें एक सॉलिड सेमी सिलेंड्रिकल पार्ट दे रखा है, जिसकी रेडियस है, मास है। इस वाली सिचुएशन से, इनिशियल पोजीशन से हॉरिजॉन्टल सरफेस पे इसको रिलीज कर दिया। तो रिलीज करने के बाद अलग-अलग सिचुएशन बोल रखी है। पहली सिचुएशन में बोल रखी है कि अगर फ्रिक्शनलेस सरफेस है तो इसका एंगुलर एक्सेलरेशन कितना होगा। सेकंड सिचुएशन में बोल रखा है कि अगर फ्रिक्शन है तो इसका एंगुलर एक्सेलरेशन, मतलब स्लिपिंग नहीं हो यहाँ पे, तो इसका एंगुलर एक्सेलरेशन कितना है। और थर्ड और फोर्थ में ऊपर वाली दोनों सिचुएशन में ही हमें काइनेटिक एनर्जी पूछी हुई है। ठीक, तो पहले हम फ्रिक्शनलेस सरफेस लेते हैं। फ्रिक्शनलेस, फ्रिक्शनलेस सिचुएशन ली तो उसमें इस पे फोर्सेस लिख रहा हूं मैं। सेंटर ऑफ मास जो होगा उसका यहां कहीं होगा, इस पे डाउनवर्ड हो गया एमजी, कैपिटल एम ले लो, स्मॉल एम ले लो, एक ही मास है, इसमें स्मॉल एम लिख दिया मैंने। नॉर्मल अपवर्ड, इस वाले पॉइंट पर कांटेक्ट है, नॉर्मल लग गया। सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन देखोगे तो फोर्सेस वर्टिकल में है, इसलिए डाउनवर्ड ही जा सकता है। ये सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन लिखा। पूरी बॉडी सेंटर ऑफ मास के अबाउट रोटेट कर रही होगी किसी एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा से। ये मैंने फ्री बॉडी डायग्राम बना दिया इसका। नेट एक्स जो है, ये डिस्टेंस को एक्स बोल के मैं बोल सकता हूं एक्स है four R by three pi, क्योंकि सॉलिड, हाफ सर, डिस्क के अंदर या सॉलिड सेमी सिलेंडर के अंदर सेंटर ऑफ मास यहां से four R by three pi पे होगा। तो इसमें हम क्या लिख रहे हैं, फोर्सेस लिख रहे हैं और टॉर्क लिख देंगे। फोर्सेस से आ रहा है M G minus normal equals to M A, ठीक है, acceleration of centre of mass. Torque लिखें तो टॉर्क सेंटर ऑफ मास के अबाउट ही लिख रहा हूं, तो सेंटर ऑफ मास के अबाउट टॉर्क एमजी का तो जीरो आ जाएगा, नॉर्मल का हो जाएगा एन इंटू एक्स, और net torque equals to I alpha, I centre of mass के अबाउट इंटू अल्फा। ये दो इक्वेशन आ गए, लेकिन अभी एक और इक्वेशन चाहिए क्योंकि नॉर्मल एक्सेलरेशन अल्फा तीन अननोन है। तो इसमें ऐसा कोई पॉइंट देखते हैं जिसका हमें मोशन पता हो, ठीक। तो इस वाले सेंटर ऑफ मास के लिए तो बोल सकते हैं डाउनवर्ड है तो वो तो एक्सेलरेशन ए है ही। इस वाले पॉइंट के लिए नहीं बोल सकते, बिल्कुल हॉरिजॉन्टल में जा रहा होगा या वर्टिकल में जा रहा होगा, ये दोनों डायरेक्शन में जा सकता है। लेकिन ये वाला जो पॉइंट है इस पॉइंट को देखोगे तो सरफेस से हमेशा कोई सा भी पॉइंट कांटेक्ट में आए, सरफेस से हमेशा डिस्टेंस इसकी आर रहनी है। तो इसलिए अगर ये इस वाली सिचुएशन से यहां था, अगर इस सिचुएशन में भी आएगा तो ये सेंटर जो है ये बिल्कुल हॉरिजॉन्टल में ही जाएगा। तो इसका एक्सेलरेशन हॉरिजॉन्टल ही होना है थ्रू आउट, हर एक पॉइंट पे देखते जाओगे तो भी। तो इसलिए मैं इसका एक्सेलरेशन हॉरिजॉन्टल में बोल रहा हूं, वर्टिकल में जीरो कर रहा हूं। तो इसका नेट एक्सेलरेशन क्या होगा? डाउनवर्ड ए ट्रांसलेशन की वजह से, रोटेशन की वजह से ऊपर की ओर अल्फा आर, और नेट एक्सेलरेशन इसका वर्टिकल में जीरो। ये हमारे पास तीन इक्वेशन आ गई। अब इससे कैलकुलेट करना है तो <clears throat> इसमें रख दिया, हमें कैलकुलेट करना था अल्फा की वैल्यू, इसमें एन की वैल्यू रख दी तो एम जी माइनस एन की जगह लिख सकता हूं I C M, centre of mass के about moment of inertia, alpha divide by x equals to M A, और ए की जगह लिख सकता हूं अल्फा एक्स। तो अल्फा की वैल्यू यहां से अपने पास कैलकुलेट होके आ जाएगी, अल्फा इक्वल्स टू, इनको इधर लोगे, एम जी एक्स से क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, x divide by I C M, ये इधर आया था I C M plus M X square, ये आ गया। अब इसमें देखें ICM plus M X square, हमें सेंटर ऑफ मास के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया नहीं पता, लेकिन ICM plus M X square parallel axis theorem से इस पॉइंट का मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो गया, और इस पॉइंट का मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है हमें हाफ एम आर स्क्वायर होता है, तो इसको मैं हाफ एम आर स्क्वायर लिख रहा हूं। तो alpha equals to M G X by half M R square, ठीक, एम कैंसिल हो गया, तो alpha equals to two G X by R square, और एक्स की वैल्यू हम सब्स्टिट्यूट करें four R by three pi, तो ये फोर एट जी आर एक कैंसिल हो जाएगा, divide by three pi R, तो ये इसका एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा आ जाएगा। ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन जो था वो था eight G by three pi R, first option अपना करेक्ट है इसमें। अब आगे एनर्जी भी कैलकुलेट कर लेते हैं एक बार। तो जब इसमें एनर्जी कैलकुलेट करें, जब स्लिप नहीं हो रहा तब मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कब होगी, जब पोटेंशियल एनर्जी इसकी मिनिमम होगी। तो ये इस वाली सिचुएशन में है, आगे कोई सी भी सिचुएशन में जाएगा तो सबसे कम हाइट ग्राउंड से सेंटर ऑफ मास की यही होगी, बाकी और कोई सा भी पॉइंट टच करवा दो सेंटर ऑफ मास ऊपर उठेगा, तो मिनिमम हाइट यही है, तो यहां से यहां तक पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम डिक्रीज होती जा रही है। तो यहां पे पोटेंशियल एनर्जी थी M G centre of mass की हाइट are, यहां पे पोटेंशियल एनर्जी हो गई, ये एक्स बोल रहे हैं, ये टोटल आर है, ग्राउंड से हाइट हो गई M G R minus X. तो ये पोटेंशियल एनर्जी में डिक्रीमेंट या चेंज हुआ, उतना ही काइनेटिक एनर्जी में इंक्रीमेंट हो जाएगा। तो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी हो गई एम जी आर कैंसिल हुआ, एम जी एक्स, तो M G four R by three pi. तो जो काइनेटिक एनर्जी बोल रखी है four M G R by three pi, ये भी सही हो गया कि विदाउट स्लिपिंग की कंडीशन में ये इसके काइनेटिक एनर्जी है मैक्सिमम। अब जब स्लिप हो रहा है तब वाली सिचुएशन देखें, सॉरी विदाउट स्लिप हुए जा रहा है तब, तो उस वाली कंडीशन में प्योर रोलिंग हम बोल रहे हैं तो फ्रिक्शन भी लगना है ग्राउंड से, कोई सी भी डायरेक्शन में लग रहा होगा, बाकी सेंटर ऑफ मास पे एमजी है, नॉर्मल है, सेंटर ऑफ मास का कुछ एक्सेलरेशन होगा, कोई सी भी डायरेक्शन में हो सकता है, वर्टिकल भी आएगा आगे भी जाएगा। लेकिन यहां पर हमें इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन पता है, ये वाला पॉइंट स्लिप नहीं हो रहा, तो इस इंस्टेंट पे ये वाला पार्टिकल रेस्ट में, तो इसके अकॉर्डिंग हम इस वाले पॉइंट के अबाउट हम लिख रहे हैं net torque equals to I alpha. तो इसके अबाउट नेट टॉर्क, ये डिस्टेंस एक्स है, तो ओ पॉइंट के अबाउट नेट टॉर्क आ गया नॉर्मल फ्रिक्शन का zero, M G perpendicular distance इस ओ पॉइंट से एम जी की, सॉरी, तो ये आ गया M G X, net torque equals to I alpha, ये कैलकुलेट करना है। ओ पॉइंट के अबाउट हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसका कैलकुलेट करें, तो ओ पॉइंट के about moment of inertia complete का इस वाले पॉइंट के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है half M R square plus M R square. Half part ले रहे हो तो भी दोनों का बराबर बराबर ही मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा इसके अबाउट। तो कंप्लीट का इस पॉइंट के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया है half M R square plus M R square. Mass double है, ध्यान रखना। तो इस पॉइंट के अबाउट एक पार्ट का कितना हो जाएगा हाफ, लेकिन मास भी डबल था, कैंसिल हो जाएगा, तो ये moment of inertia O point के अबाउट एम इसका एम इसका। तो ये पुट करें तो ये हो गया एम जी एक्स, एक्स की वैल्यू है four R by three pi equals to moment of inertia three by two M R square alpha, तो ये एट हो जाएगा, एट बाई नाइन, तो alpha equals to eight G by nine pi R, ये नाइन है। तो ये इसका एंगुलर एक्सेलरेशन आ गया। तो angular acceleration eight G by nine pi R, ये ठीक हो गया। काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम, तो यहां पे भी वही है कि अगर ये रोल होता हुआ जाएगा तो फ्रिक्शन तो स्टैटिक है, तो इसकी वजह से लॉस होना नहीं है। लॉस नहीं होना तो एनर्जी कंजर्वेशन वैसे ही लगा सकते हैं कि जितना पोटेंशियल एनर्जी में डिक्रीमेंट होगा उतना काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होगी। तो इस वाले केस में भी मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी तभी होगी जब ये इस तरह की सिचुएशन में आ जाए।
तो इसी सिचुएशन में मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी हुई। तो सेम कैलकुलेशन है, लॉस हुआ नहीं है, तो सेम काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होगी, स्लिपिंग हो या नहीं हो। तो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम ये तो आ गया था, ये डिफरेंट है, हाफ दे रखा है तो इसलिए गलत हो गया। तो अपने ऑप्शंस जो है वो सही हो गए, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें एक होलो स्फीयर दे रखा है, मास एम रेडियस आर, और कंप्लीटली फिल किया हुआ है एक लिक्विड से जिसका मास एम है, दोनों ही मास एम है। अब इनिशियली लिक्विड जो है वो तो रेस्ट में है स्फीयर के अंदर, और स्फीयर खुद एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा नॉट से रोटेट कर रहा है एक वर्टिकल एक्सिस के अबाउट जो सेंटर ऑफ मास से पास हो रही है। ड्यू टू विस्कस फोर्सेस कुछ टाइम के बाद जो लिक्विड है वो भी रोटेट होने लग गया और उसकी एंगुलर वेलोसिटी लीनियरली इंक्रीज हो रही है, linearly increase with radius. Time के साथ बात नहीं कर रहे, यहाँ पे बात कर रहे हैं डिस्टेंस के साथ। तो कुछ टाइम के बाद जो वेलोसिटी आई है सेंटर वाले पॉइंट की जीरो आ रही है, आगे बढ़ने के साथ साथ ओमेगा इसकी एंगुलर वेलोसिटी आती जा रही है। तो इसमें पूछा हुआ है यहाँ पे ओमेगा पूरे स्फीयर की एंगुलर वेलोसिटी है। तो इसमें ऑप्शंस पूछे हुए हैं कि फाइनल एंगुलर वेलोसिटी कितनी आ जाएगी, फाइनल काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, और angular momentum of system will conserve about the vertical axis. तो एंगुलर मोमेंटम ही कंजर्व करके हम ये कैलकुलेट करेंगे। एंगुलर मोमेंटम इसलिए कंजर्व करें क्योंकि एक दूसरे पे फोर्स लगा रहे हैं, एक्सटर्नल कोई फोर्स है नहीं इन पे, तो इसलिए एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन लगा रहे होंगे और उससे कैलकुलेट करते हैं। तो दोनों सिचुएशन बना देते हैं। शुरुआत की सिचुएशन ओमेगा नॉट से रोटेट कर रहे हैं, लिक्विड इसके अंदर जो है वो तो रेस्ट में है। थोड़े टाइम के बाद ये किसी ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से रोटेट कर रहा है, जो इसके अंदर लिक्विड है वो सेंटर से रेडियस के साथ वेरी हो रहा है। तो किसी भी आर डिस्टेंस पर जो एंगुलर वेलोसिटी होगी, आर डिस्टेंस पर एंगुलर वेलोसिटी वो जीरो से ओमेगा चेंज हो रही है, तो आर डिस्टेंस पर एंगुलर वेलोसिटी बोल सकता हूँ लीनियरली इंक्रीज करनी है, फाइनली ओमेगा करनी है आर रेडियस पे, तो किसी आर डिस्टेंस पे एंगुलर वेलोसिटी इतनी होगी। एंगुलर वेलोसिटी लिख दी, एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन लगाना है, तो पहले का एंगुलर मोमेंटम और बाद का एंगुलर मोमेंटम लिख दें। पहले का एंगुलर मोमेंटम केवल आउटर शेल जो है वो रोटेट कर रहा है, तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो गया two by three M R square I omega, ये इनिशियल एंगुलर मोमेंटम है। बाद में एंगुलर मोमेंटम उस शेल का तो ऐसे लिखेंगे two by three M R square omega, लेकिन जो अंदर लिक्विड है उसका डिस्टेंस के साथ साथ एंगुलर वेलोसिटी चेंज हो रहा है, इसलिए पूरे का एक साथ ना लिख के हम बोल सकते हैं कि एक छोटे से पार्ट का एंगुलर मोमेंटम को इंटीग्रेट करना, ये इसका एंगुलर मोमेंटम है। तो इसको इंटीग्रेट करते हैं जरा, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कोई छोटे से पार्ट का डिस्टेंस के साथ साथ एंगुलर वेलोसिटी बढ़ रही है, तो हमने एक छोटा सा डिस्टेंस ले लिया डी आर, उस डी आर शेल का एंगुलर मोमेंटम लिख रहा हूं।
ओमेगा डैश बोल दो या ओमेगा आर बोल दो, यहाँ पे आर के साथ जो चेंज हो रहा है। इस पार्ट का moment of inertia hollow sphere है तो two by three M D M part का डी एम लिख सकता हूं मास अपॉन वॉल्यूम इंटू इस स्मॉल डी आर थिकनेस के स्फेयर का volume four pi r square d r. तो ये मैंने लिखा डी आई के लिए two by three hollow sphere है इसलिए two by three M R square. Omega R distance की ये है, ओमेगा आउटर शेल की है by capital R small R. इसको इंटीग्रेट करना है total zero to small R. तो इसमें देखेंगे आर स्क्वायर आर की पावर फोर आर की पावर फाइव है, बाकी सारे कांस्टेंट है, तो आर की power five by five extra आ जाएगा। थ्री कैंसिल हो गया, फोर कैंसिल हो गया, पाई कैंसिल हो गया था, बाकी वैल्यूज इंटीग्रेट की, तो यहाँ पे फाइनली लिख रहा हूं। तो ये था two by three M R square omega naught equals to two by three M R square omega plus ये इंटीग्रेशन आ गया एम आर की पावर फाइव बाई फाइव, जिसमें आर की पावर फोर नीचे कैंसिल हो गया तो एक ही आर बचेगा, ठीक है, एक ओमेगा, सॉरी आर की पावर फाइव था, आर की पावर सिक्स बाई सिक्स गलत बोल दिया, तो आर की पावर सिक्स नीचे से फोर कैंसिल हो गया, बाई सिक्स बचेगा, तो सिक्स नीचे रहेगा ऊपर टू रहेगा, तो टू बाई सिक्स या वन बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया थ्री बाई थ्री, बाकी सारी वैल्यू कैंसिल हुई, तो omega equals to two by three omega naught. तो ये फाइनल एंगुलर वेलोसिटी इसकी आ गई। एंगुलर वेलोसिटी मैच हो रही है फर्स्ट, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी कैलकुलेट करनी है इस पूरे सिस्टम की, तो काइनेटिक एनर्जी के लिए भी यही तरीका लगाएं। एंगुलर वेलोसिटी ये रही, तो इसमें इधर वाले पार्ट को एक बार हटा देते हैं, कैलकुलेशन वही करनी है अपन को। तो इस पार्ट की काइनेटिक एनर्जी लिख सकता हूं integration of half I omega square, ठीक। आई की वैल्यू जैसे पहले लिखा था टू बाई थ्री इस पार्ट का, m by four by three pi r square cube, sorry four pi r square d r, ये लिखा है मैंने two by three M R square. Omega की वैल्यू लिख दी, ओमेगा यहां पे था ओमेगा आर डिस्टेंस पे, omega by capital R small R का होल स्क्वायर। इसको इंटीग्रेट करना जीरो टू कैपिटल आर तक, तो ये इस पार्ट की काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी, ठीक है। तो इसमें वैल्यूज आ गई, कैंसिल क्या क्या हो रहा है, four pi four pi cancel हो जाएगा, थ्री यहां से कैंसिल हो जाएगा, आर की पावर टू टू और टू, आर की पावर सिक्स है, आर की पावर सेवन बाई सेवन, और आर की पावर सेवन में से फोर कैंसिल हो जाएगा तो आर की पावर थ्री रह जाएगा, थ्री रहेगा, नहीं सॉरी टू ही रहेगा, तो आर की पावर टू बाय सेवन, तो टू बाय सेवन हाफ भी था यहाँ पे, तो ये रह गया one by seven M R square omega, और बाकी की काइनेटिक एनर्जी है हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, ये काइनेटिक एनर्जी। तो ओवरऑल काइनेटिक एनर्जी आ गई सिक्स और सिक्स और फोर्टीन, तो सिक्स और फोर्टीन हो गए twenty divide by forty two M R square omega square. Omega naught के टर्म में दे रखा है तो ओमेगा को लिख दिया यहां से two by three omega naught, तो टू बाई थ्री लिखेंगे तो ये हो जाएगा थ्री का स्क्वायर नाइन और ऊपर फोर रहेगा, तो फाइनली वैल्यू आ गई twenty by forty two into four by nine, बाकी values M R square omega naught square. Four से टू से ये रह जाएगा ट्वेंटी वन, नाइन, एटीन, ऊपर फोर्टी, तो फोर्टी बाई वन एटी नाइन ये काइनेटिक एनर्जी भी आ रहा होगा। तो इसमें यहां पे ये वैल्यू हो गया, ये हो जाएगा, ये हो गया एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें, क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर दो पार्टिकल है ए और बी, जिनका मास एम है, एक थ्रेड से अटैच्ड है, थ्रेड की टोटल लेंथ टू एल और पूरे सिस्टम में एक हॉरिजॉन्टल सरफेस स्मूथ सरफेस पे लाई कर रहा है। बी को इनिशियल वेलोसिटी दे दी, एल डिस्टेंस पे था, बी को इनिशियल वेलोसिटी दे रखी है यू, तो जस्ट आफ्टर जर्क पूछा हुआ है। तो ये क्या होगा, आगे की ओर जाएगा, जैसे स्ट्रिंग टाइट होगी उस टाइम पर जर्क लगेगा, तो उस टाइम पर पूछा हुआ है वेलोसिटी दोनों की, और वेलोसिटी का बी की वेलोसिटी का ए बी के अलोंग कंपोनेंट और component of V B perpendicular to A B, V B के दोनों कंपोनेंट पूछे हैं, दोनों की वेलोसिटी पूछी है। तो देखो जब ये जर्क लगेगा उससे पहले तक तो ये ए रेस्ट में है, बी की वेलोसिटी इस तरफ है यू, ये डिस्टेंस है एल, ये डिस्टेंस पता नहीं कितनी है, लेकिन टोटल स्ट्रिंग लेंथ है टू एल। ये सिचुएशन है। ये एंगल मैं थीटा कंसीडर कर रहा हूं, थीटा एंगल। तो जैसे ही जर्क लगेगा तो जर्क लगने के बाद जो स्ट्रिंग है वो नॉन इलास्टिक है, तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि इधर की ओर कोई एक्सटेंशन कंप्रेशन नहीं आएगा, दोनों सेम वेलोसिटी से इस तरफ जा रहे होंगे, तो इस तरफ दोनों की वेलोसिटी तो सेम हो जाएगी।
और इसके परपेंडिकुलर जो है इस पे कोई जर्क या कोई फोर्स नहीं लगा तो इधर perpendicular velocity as it is रहेगी, तो ये तो रहेगा u sin theta, और इस तरफ हम मोमेंटम कंजर्वेशन लगा सकते हैं कॉस थीटा की डायरेक्शन, ठीक है, क्योंकि इधर दोनों पे कोई फोर्स लगा नहीं तो इस डायरेक्शन मोमेंटम कंजर्वेशन लगाया। पहले वेलोसिटी थी एम यू कॉस थीटा, बाद में दोनों साथ में मूव कर रहे हैं तो टू एम वी, वी की वैल्यू आ गई u by two cos theta. Cos theta की वैल्यू लिख सकता हूं, ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस आ जाएगा four minus one root three L के बराबर, तो इससे ये वेलोसिटी आ गई u, cos theta की वैल्यू हो गई root three by two, root three by two, two पहले से है फोर, तो ये दोनों की कॉमन वेलोसिटी इस तरफ, इस तरफ इसकी वेलोसिटी है u sin theta और साइन थीटा की वैल्यू लिख देंगे एल बाई टू एल, तो u by two ही हो गया। अब ऑप्शंस देखते हैं। पहले ऑप्शन में बोला है कि ए की वेलोसिटी, तो ए की वेलोसिटी केवल v है और v की वैल्यू ये रही, सही है। बी की वेलोसिटी, तो बी की वेलोसिटी का एक पार्ट ये है, दूसरा पार्ट ये है, स्क्वायर करके ऐड करोगे तब बी की वेलोसिटी आएगी, तो सेकंड पार्ट गलत है। Component of VB along AB, इस लाइन के अलोंग बी का कंपोनेंट ये सही है, तो फर्स्ट सही हो गया, थर्ड सही हो गया। Component of VB perpendicular to AB, U by two, ये भी सही है, तो सेकंड ऑप्शन सही नहीं है, बाकी सारे ऑप्शंस करेक्ट है, फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले। नेक्स्ट क्वेश्चन में एक फ्री स्पेस में एक राइफल कैपिटल एम मास से शूट किया एक स्मॉल एम मास का बुलेट जो स्टेशनरी ब्लॉक कैपिटल एम से डी डिस्टेंस पे है। अब इसमें मास दोनों का ही एम है, राइफल का और ब्लॉक का। अब डिस्टेंस डी मूव कर रहा है जब बुलेट ब्लॉक की तरफ, तो centre of mass of the bullet bullet block system at a distance of, rifle की जरूरत नहीं है, बुलेट और ब्लॉक का पूछा हुआ है, लेकिन अलग अलग पोजीशन से पूछा हुआ है, राइफल से कितना डिस्टेंस पे और बुलेट से कितना डिस्टेंस पे, ब्लॉक से कितना है। तो फायर करने के बाद ये डी डिस्टेंस मूव कर चुकी बुलेट ब्लॉक की तरफ, ब्लॉक वहां से डी डिस्टेंस पे था, ठीक है, लेकिन जैसे ही फायर किया तो राइफल पीछे की ओर जाएगी क्योंकि रिकॉइल स्पीड मिलेगी, रिकॉइल की वजह से राइफल जो है फ्री स्पेस में था, यहां कहीं राइफल जो है वो मूव कर गया, ठीक है, पीछे की ओर डिस्प्लेस हो गया। तो उसका डिस्प्लेसमेंट मैं लिख सकता हूं कि अगर दोनों का सेंटर ऑफ मास यहीं रहना है इस वाली पोजीशन पे जीरो, तो M one X one plus m two x two divide by m one plus m two. यहीं रहना है, मैं इसको जीरो कंसीडर कर रहा था, फिर इसको माइनस एक्स, इसको प्लस एक्स पे बोला, तो एक्स की वैल्यू आ गई यहां से m d by capital M, ये डिस्टेंस। तो हमें सेंटर ऑफ मास पूछा है इन दोनों का, बुलेट से कितने पे है, ब्लॉक से कितने पे है, राइफल से कितने पे है। तो अगर हम इससे कैलकुलेट करें, इसको बोल देते हैं वन टू थ्री, वन से कैलकुलेट कर रहा हूं सेंटर ऑफ मास की डिस्टेंस, तो एम वन उसको रेफरेंस कंसीडर कर लिया, तो m one x one distance d plus m d by capital D. Block का m two x two distance हो गई एक्स प्लस डी, एक्स की वैल्यू ये है डी, डिवाइड बाय दोनों का मास एम प्लस एम। तो ये तो पहले से इनके सेंटर ऑफ मास की डिस्टेंस आ गई, जिसमें एम डी और ये भी एम डी हो जाएगा two m d plus m square d by capital M plus capital M D divide by masses का समेशन। ये पहले से आ गया। सेकंड से यहां पे लिख दे रहा हूं सेकंड के लिए, बुलेट से कितने डिस्टेंस पे इसका सेंटर ऑफ मास, तो बुलेट को ही ओरिजिन कंसीडर कर लिया, तो m one x one zero, m two x two ये डिस्टेंस है capital D minus small d, m two x two divide by m one plus m two, ये एक्स टू आ गया। दूसरे से डिस्टेंस, तीसरे से ब्लॉक से डिस्टेंस निकालनी है, तो इसको ओरिजिन कंसीडर कर लिया m one x one d minus d divide by m two x two zero divide by m one plus m two, ये इससे पोजीशन आ गई। तो देखिए इसमें पहले मैं बोल रखा है कि ब्लॉक से डिस्टेंस कितनी है सेंटर ऑफ मास की, तो ब्लॉक से डिस्टेंस थर्ड थी, तो ब्लॉक से डिस्टेंस है small m capital D minus small d, सही है फर्स्ट। सेकेंड ऑप्शन, ऑप्शन में बोल रखा है कि राइफल से डिस्टेंस कितनी है, तो राइफल से डिस्टेंस आ रही है two M D, two M D, लेकिन ये ऑप्शन बिल्कुल नहीं है, मैच नहीं हो रहा। थर्ड ऑप्शन भी अलग है, थर्ड ऑप्शन भी मैच नहीं हो रहा। फोर्थ ऑप्शन में बोल रखा है कि बुलेट से कितनी डिस्टेंस है, तो बुलेट से डिस्टेंस ये निकाली थी, सेम डिस्टेंस बुलेट से आ रही है, तो इसका मतलब अपना ऑप्शन जो फर्स्ट ब्लॉक से डिस्टेंस और जो बुलेट से डिस्टेंस है वो मैच हो रहा है, ये दोनों ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें एक यूनिफॉर्म रॉड दे दी, मास गिवन है, लेंथ गिवन है, और दो परपेंडिकुलर स्मूथ वॉल पर इनके पॉइंट पी और क्यू दे रखे हैं कि ये पॉइंट पी है, क्यू है। वेलोसिटीज गिवन है, पी की वेलोसिटी फोर, क्यू की वेलोसिटी थ्री।
अब इसके अकॉर्डिंग हमें बताना है कि एंगुलर वेलोसिटी रॉड की कितनी है, और एंगुलर वेलोसिटी बोल रखा है सेकंड में, velocity of centre of mass कितना है, टोटल काइनेटिक एनर्जी कितनी। तो देखें इसमें हमें कैलकुलेट करने के लिए हम ये बोल सकते हैं कि इसमें इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन अगर मैं फाइंड कर लूं तो इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट इस पूरे को रोटेट करता हुआ समझ सकते हैं, और फिर हम इसके एंगुलर वेलोसिटी और सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये थ्री फोर वेलोसिटीज गिवन है, इनको यूज करते हुए देखते हैं आगे। इस पार्टिकल की, इस पॉइंट की वेलोसिटी थी यहां पर अपने थ्री और इसकी वेलोसिटी है फोर। तो इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन निकालने के लिए अगर मैं यहां से परपेंडिकुलर इधर ड्रॉप कर दूं, क्योंकि उस पॉइंट के अबाउट रोटेट कर रहा होगा, इसकी वेलोसिटी डाउनवर्ड है तो सेंटर यहां कहीं होगा, इस पॉइंट की वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल है तो इसके अकॉर्डिंग भी, तो ये इसका इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन हो गया। अब इसके अबाउट रोटेट कर रहा होगा, एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से पूरा सिस्टम, सेंटर ऑफ मास बिल्कुल मिड में होगा। ये डिस्टेंस मैं x ले लूं, ये y अगर बोल दूं, तो सेंटर ऑफ मास की डिस्टेंस यहां पे हम कैलकुलेट कर सकते हैं in terms of x and y। देखेंगे अभी, पहले मैं ओमेगा कैलकुलेट करने के लिए बोल रहा हूं कि x into three, sorry x v by r किया, ये सेंटर ऑफ मास के about, instantaneous axis of rotation के अबाउट एंगुलर वेलोसिटी इसकी, और यहां से बोल सकता हूं मैं इसको फोर बाई वाई के बराबर, यही होगा। तो इससे x और y की वैल्यू हमें पता है, वो कैलकुलेट करके ओमेगा लिख सकता हूं। x square plus y square rod की टोटल लेंथ है और टोटल लेंथ दे रखी थी हमें पॉइंट फाइव, तो वन बाई फोर हो गया, स्क्वायर किया। x की वैल्यू मैंने रख दी थ्री बाय ओमेगा, y की वैल्यू रख दी मैंने four by omega equals to one by four. तो यहां से ओमेगा कॉमन लोगे, three square four square five वो हो रहा है ट्वेंटी फाइव इंटू फोर हंड्रेड, तो omega square equals to hundred आ रहा है, ओमेगा की वैल्यू आ गई टेन रेडियन पर सेकेंड। तो पूरा सिस्टम इस वाले पॉइंट के अबाउट ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से रोटेट कर रहा है। सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी निकालनी है अगर मुझे, तो उसके लिए मैं ये डिस्टेंस कैलकुलेट कर लूं, तो ये वाला पॉइंट अगर टोटल डिस्टेंस एक्स थी तो एक्स बाई टू पे है, ये पॉइंट वाई में वाई बाई टू पे है, तो इसकी यहां से जो डिस्टेंस हो गई वो root of x square plus y square by four हो गई। तो डिस्टेंस पता है, एंगुलर वेलोसिटी पता है, तो मैं लिख सकता हूं इसके लिए velocity, velocity of centre of mass equals to omega और सेंटर ऑफ मास से उसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस या डिस्टेंस वो हो गई x square by four plus y square by four का रूट। और x square plus y square पता था, डिस्टेंस है, टोटल लेंथ है वन बाई फोर है, तो ये one by four, velocity of centre of mass आ गया ओमेगा टेन, फोर बाहर लिया जो वन बाई टू हो गया, और ये वैल्यू है वन बाई फोर, तो angular sorry velocity of centre of mass जो है वो आ रहा है ten by eight metre per second. Option देखते हैं, angular velocity of rod ten radian per second आ रहा है अपना ऑप्शन। सेकंड भी एंगुलर वेलोसिटी था तो फर्स्ट आ गया। Velocity of centre of mass बोल रखा है टू पॉइंट फाइव, जबकि अपना यहां से कितना आया, ये एक मिनट, ये लेंथ है बाई टू था, सॉरी बाई फोर, तो velocity of centre of mass कितना आ गया two point five metre per second, second भी सही है। काइनेटिक एनर्जी लिखें तो काइनेटिक एनर्जी के लिए आते हैं इस पे, मैं बोल सकता हूं कि पूरा सिस्टम सेंटर ऑफ मास के अबाउट ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से रोटेट कर रहा है और सेंटर ऑफ मास की कुछ वेलोसिटी है जो भी डायरेक्शन हो, तो काइनेटिक एनर्जी लिख सकता हूं half m v square plus half I omega square, v centre of mass का। तो यहां से ये आ गया हाफ, मास ऑफ रॉड हमें गिवन था, रॉड का मास है यहां पे टू के जी के बराबर, तो half m v square, velocity of centre of mass two point five आ गया था, square six point two five plus half I, rod का मोमेंट ऑफ इनर्शिया बोलते हो one by twelve centre of mass के about m l square, length था point five, one by four ही हो गया, स्क्वायर किया, ओमेगा की वैल्यू आ गई थी टेन, स्क्वायर करेंगे हंड्रेड, ये इसकी टोटल काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी। सिक्स पॉइंट टू फाइव प्लस ये हो गया hundred by four, twenty five by twelve, option जो दे रखा है वो फ्रैक्शन में दे रखा है, तो इसको हम सिक्स पॉइंट टू फाइव को ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर लिखा हुआ है, पॉइंट टू फाइव का, टू पॉइंट फाइव का, तो वन बाय या टेन बाई फोर बोलते हुए स्क्वायर लिख दो इसका, तो ये था hundred by sixteen plus twenty five by twelve, जिसको ट्वेंटी फाइव बाई फोर बोलें और एलसीएम लें थ्री से seventy five plus twenty five hundred divide by twelve metre sorry joule में काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी। तो twenty five by three kinetic energy match हो रही है, तो इसके अकॉर्डिंग अपना option first angular velocity match हो गई, velocity of centre of mass match हो गई, टोटल काइनेटिक एनर्जी मैच हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसके अंदर एक पार्टिकल जो है वो सर्कुलर पाथ टू मीटर की रेडियस में मूव कर रहा है, जिसकी एंगुलर वेलोसिटी दे रखी है ओमेगा। इतने टाइम के बाद पूछा हुआ है इसमें कि डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, डिस्टेंस कितना ट्रेवल करेगा, तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट ही केवल पूछा हुआ है इतने टाइम के बाद। तो जरा देखें, एंगुलर वेलोसिटी दे रखी है, कितना एंगल चल जाएगा, कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी है तो एंगल बोल सकता हूं omega into T. Angular velocity omega, time दे रखा है हमें pi by three omega, pi by three मतलब सिक्सटी डिग्री एक तरह से रोटेट हो गया। तो देखें सिक्सटी डिग्री अगर रोटेट हो रहा है तो ये तो हो गया इसका डिस्प्लेसमेंट। ये अगर आर डिस्टेंस है, ये आर डिस्टेंस है, तो ये एंगल भी देखोगे सिक्सटी सिक्सटी आ जाएगा, तो डिस्प्लेसमेंट तो रेडियस के बराबर है, तो डिस्प्लेसमेंट है इसका रेडियस के इक्वल। डिस्टेंस कितना ट्रेवल कर गया तो डिस्टेंस ट्रेवल बोल देंगे, ये आर्क लेंथ के बराबर, आर्क लेंथ बोलते हैं आर थीटा, आर थीटा है pi by three. Radius question में गिवन था टू, तो डिस्प्लेसमेंट तो आ गया टू मीटर और डिस्टेंस आ गया two pi by three metre के बराबर। ऑप्शन देखें, पहले में मैग्नीट्यूड बोल रखा है आ रहा है, डिस्टेंस का मैग्नीट्यूड थर्ड में बोल रखा है वो भी मैच हो रहा है, तो यहां पर अपने पास फर्स्ट और थर्ड जो है वो ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें, सेवंथ पे। इसमें बोल रखा है कि एक स्मॉल बॉल है एम मास की, उसको सस्पेंड कर दिया एक लाइट स्ट्रिंग से, और पहले क्या किया हुआ है, स्ट्रिंग को रिलीज किया है, साइड में ले गए और राइट एंगल बनाते हुए वर्टिकल से रिलीज कर दिया। तो मतलब ये सिचुएशन है, शुरुआत में ये स्ट्रिंग थी, यहां से रिलीज किया, फिर अलग अलग सिचुएशन में हमें पूछा हुआ है। पहले पार्ट में बोल रखा है कि एक lowest point tension is maximum. तो देखो किसी भी जनरल पॉइंट पर अगर हम टेंशन लिखें, इसमें थीटा एंगल ले लिया, डाउनवर्ड एमजी होगा, इधर की ओर टेंशन फोर्स होगा, सेंटर की तरफ सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन, टेंजेंशियल भी एक्सेलरेशन आएगा। तो इस डायरेक्शन में अगर मैं इक्वेशन लिखूं अलोंग स्ट्रिंग, तो ये आएगा T minus M G cos theta equals to M A C, और इस डायरेक्शन में इक्वेशन लिखोगे तो आएगा M G sine theta equals to M A T. सही है। अब जरा देखते हैं लोएस्ट पॉइंट पर टेंशन, तो टेंशन की वैल्यू आ गई, इसको उठा के इधर ले जाओ इस वाले टर्म को, ये टेंशन की वैल्यू आ गई। तो जैसे जैसे नीचे आएगा, हाँ एक चीज और, सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन कितना होता है, वी स्क्वायर बाई आर, तो नीचे मूव करने के साथ साथ वेलोसिटी बढ़ रही है, तो ये वाला टर्म बढ़ रहा होगा, एंगल की वैल्यू डिक्रीज हो रही है, लेकिन डिक्रीज होने के साथ थीटा बढ़ता है, तो टेंशन नीचे आने के साथ साथ बढ़ रहा है, तो लोएस्ट पॉइंट पर टेंशन फोर्स मैक्सिमम है, फर्स्ट सही है।
During motion acceleration at a point may be horizontal. तो देखें इसका एक्सेलरेशन इस वाले पॉइंट पर वेलोसिटी जीरो है, तो इनिशियल पॉइंट पर सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन तो है नहीं, थीटा 90 है, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन है, तो यहाँ पे एक्सेलरेशन इधर ही है इसका। लोएस्ट पॉइंट पर पहुंचेगा तो लोएस्ट पॉइंट पर थीटा 90, सॉरी थीटा 0, 80 जीरो हो जाएगा, टेंजेंशियल जीरो हो जाएगा, केवल सेंट्रिपेटल रहेगा, वो ऊपर की ओर हो गया। यहाँ पे दोनों ही नॉन जीरो है, इसका मतलब पहले एक्सेलरेशन वर्टिकल है, चेंज होता गया, इस वाले पॉइंट पर बिल्कुल वर्टिकल हो गया। तो मैं बोल सकता हूं कि एक्सेलरेशन बिल्कुल वर्टिकल डाउनवर्ड से वर्टिकली अपवर्ड हो रहा है, चेंज करता हुआ, रोटेट करता हुआ। तो एक्सेलरेशन शुरुआती इंस्टेंट पे ये है, फिर ऐसे चेंज होता जा रहा होगा और फिर बिल्कुल वर्टिकली अपवर्ड हो गया। तो पहले क्या बोल रखा है कि ड्यूरिंग मोशन एक्सेलरेशन में भी हॉरिजॉन्टल आएगा किसी ना किसी पॉइंट पर। During motion acceleration at a point may be vertical, दो पॉइंट है इनिशियल और final. The initial acceleration is vertically downward, वो भी सही है। तो एक्चुअल में इसमें चारों ऑप्शन जो है वो अपने करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एट्थ क्वेश्चन में एक 40 केजी का मैन एक रोप से लटका हुआ है, एल लेंथ है, ऑसिलेट कर रहा है वर्टिकल प्लेन में with angular amplitude theta naught, theta naught amplitude के साथ ऑसिलेट कर सकता है। Breaking strength of rope is 80 KG, मतलब 80 केजी तक वेट सहन कर सकता है, अगर आदमी लटका भी रह जाएगा तो रस्सी नहीं टूटने वाली। एंड थीटा जो है वो स्ट्रिंग वर्टिकल से किसी भी मोमेंट पे जो एंगल बना रही है वो बता रखा है। तो पहले मैं बोल रखा है कि वेलोसिटी मैन की जब रोप कोई थीटा एंगल बना रही है तब इतनी है। सेकंड में बोल रखा है कि टेंशन जब थीटा एंगल होगा तो इतना होगा, और मैक्सिमम एंगुलर एम्पलीट्यूड जो है वो 30 तक जा सकता है। फोर्थ में ऑल ऑफ these बोल रखा है, तो देखते हैं। थीटा नॉट ये इसका मैक्सिमम एम्पलीट्यूड, यहां से किसी थीटा तक आया, वेलोसिटी भी पूछा है, टेंशन भी पूछा है। तो टेंशन के लिए तो फ्री बॉडी डायग्राम बनाओगे, mg tension theta, centre की तरफ सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन, इधर की ओर टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। तो टेंशन के लिए तो अभी इक्वेशन लिखी थी वही हो गई T minus M G cos theta equals to M A C V square by R. तो टेंशन यहां से कैलकुलेट कर लेंगे, लेकिन we calculate करना है पहले, तो we calculate करते हैं यहाँ पे। वेलोसिटी कैलकुलेट करने के लिए मैं एनर्जी कंजर्वेशन लगा रहा हूं। तो इस वाली पोजीशन से इस वाली पोजीशन तक आने में ये L है डिस्टेंस, तो ये हाइट हो गई L cos theta not, ये टोटल डिस्टेंस हो गई L cos theta यहां से यहां तक। तो वर्क डन बाय ग्रेविटी बोल दो या पोटेंशियल एनर्जी में चेंज हो गया mg, फाइनली मतलब हाइट में चेंज है उसके बेसिस पे लिख रहा हूं, फाइनल ये ज्यादा है ये कम है, तो L cos theta minus L cos theta naught.
ये हमने किया पोटेंशियल एनर्जी में चेंज, वो काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा, पहले रेस्ट में था मैक्सिमम ऑसिलेशन पे, तो वेलोसिटी की वैल्यू यहां से आ रही है टू एम कैंसिल हुआ, G L cos theta minus cos theta naught root, velocity आ गया। इसमें पुट कर दिया टेंशन फोर्स के लिए, तो टी इक्वल्स टू आ गया M G cos theta plus M V square, V square इसका स्क्वायर हो जाएगा, रूट हट गया, डिवाइड बाय are मतलब वही रेडियस या लेंथ थी, इसको लेंथ लिख दो, तो एल कैंसिल हो जाएगा, तो ये two G cos theta minus cos theta naught हो गया, ये वैल्यू आ गया। M G cos theta, two M G cos theta यहां से है तो थ्री एम जी कॉस थीटा हो जाएगा, एम जी कॉमन ले ले तो थ्री कॉस थीटा और माइनस टू कॉस थीटा नॉट, ये टेंशन फोर्स हो गया। ठीक है, ये वैल्यू आ गया। तो ऑप्शन कौन कौन से मैच हो गए अभी तक? वेलोसिटी जो है वो आ रहा है इतना, two G L cos theta minus cos theta naught, सही है। टेंशन फोर्स जो आएगा वो three cos theta minus two cos theta naught M G, M था फोर्टी, जी की वैल्यू नाइन पॉइंट एट, तो अगर टेन ले लेते तो फोर हंड्रेड होता, फोर हंड्रेड में से एट कम है, थ्री नाइनटी टू, सही है। तो टेंशन भी सही आ रहा है। फिर ये बोल रखा है कि कितने मैक्सिमम एंगल तक रहेगा, तो मैक्सिमम एंगल कब तक रहेगा, जब तक कि टेंशन ब्रेक नहीं हो जाए, मैक्सिमम जो है वो एटी से ज्यादा नहीं पहुंच जाए। तो देखें अब हमें क्या करना है, टेंशन फोर्स जो कैलकुलेट हुआ है ये मैक्सिमम होगा लोएस्ट पॉइंट पर, लोएस्ट पॉइंट पर इसको हमें mg के, सॉरी फोर्टी था मास, एटी के बराबर करना है, टू एम जी बोल दो, टू एम जी के बराबर कर देना है मैंने टेंशन फोर्स, और मैक्सिमम होगा जब वर्टिकल आएगा, और ये वैल्यू था M G three cos theta, vertically आ गया तो theta zero, two cos theta naught, सही लिखा। टेंशन फोर्स मैक्सिमम है ट्वाइस ऑफ वेट, ये वेट लिखा हुआ है, टेंशन फोर्स सबसे ज्यादा कब होगा, लोएस्ट पॉइंट पे, वहां पे ब्रेक होने की पॉसिबिलिटी सबसे ज्यादा है, तो वहां <coughs> वहां पे टेंशन लिख दिया अपन ने। ये आया थ्री, तो two equals to three minus two cos theta naught, one by two equals to cos theta naught, तो थीटा नॉट की वैल्यू आ गई, हाफ होता है कॉस सिक्सटी डिग्री पे, सिक्सटी डिग्री इसकी वैल्यू आ गई। ऑप्शन में दे रखा है थर्टी डिग्री, इसलिए थर्ड गलत है, ऑप्शन हो गया अपना फर्स्ट और सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले, नाइन्थ पे। नाइन्थ क्वेश्चन में हमें एक हैवी पार्टिकल बोल रखा है जो टाई किया हुआ है, बांधा हुआ है एक स्ट्रिंग से one point six metre, other end fix किया हुआ है, रिवॉल्व कर रहा है कोनिकल पेंडुलम में, स्ट्रिंग सिक्सटी डिग्री बना रही है वर्टिकल से, तो कोनिकल पेंडुलम में ये रोटेट कर रहा है और स्ट्रिंग वर्टिकल से सिक्सटी डिग्री बना रही है, लेंथ बता रखी है वन पॉइंट सिक्स।
ये है, ठीक है। टाइम पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन बोला हुआ है, टेंशन पूछा हुआ है, वेट के कंपैरिजन में डबल है, वेलोसिटी बोल रखी है कितनी है, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन पूछा हुआ है, ठीक है। देखते हैं, तो इसमें यहां पर downward mg tension force, circular path ये है तो सेंटर की तरफ सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होगा, ये 60 डिग्री है तो ये वर्टिकल से 60 डिग्री है, तो टेंशन का वर्टिकल कंपोनेंट T cos 60 वो बैलेंस हो रहा है इसके वेट से वर्टिकल में, cos 60 हाफ होगा तो टेंशन फोर्स 2 mg के बराबर है, वेट का डबल है, ये ऑप्शन अपना एक मैच हो गया। दूसरा सेंटर की तरफ टेंशन फोर्स T sin 60 वो होगा m ओमेगा स्क्वायर r या m v square by r बोल दो, ये रेडियस हुई r, ये बोल सकता हूं L का sine component L sine 60, sine 60 cancel हो गया, टेंशन 2 mg के बराबर है, तो 2 mg equals to m omega square L, m cancel हो गया तो ओमेगा की वैल्यू आ गई root of two G by L. G की वैल्यू क्वेश्चन में हमें बता रखी है 9.8 और L की वैल्यू 1.6। कैलकुलेशन करते हैं यहां से, तो 1.6 9.8 जो है इसमें से एक 2 ले लो, पॉइंट और कैंसिल कर दो, तो 2 into two into forty nine divide by sixteen बोल सकता हूं इसको, पॉइंट्स आपस में कैंसिल कर दिए तो ये है 7 2 और 4, या 4 से 4 टाइम्स, 7 by 2 radian पर सेकेंड, ये इसकी एंगुलर वेलोसिटी। तो angular velocity 7 by 2, time period पूछा हुआ है तो time period T equals to 2 pi by omega, तो 2 पाई बाय 7 बाय 2, तो ये हो गया 4 pi by 7 second. Time period आ गया, टेंशन वेट का डबल आ गया, पूछा हुआ है वेलोसिटी कितना है, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कितना है, वेलोसिटी और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कैलकुलेट करते हैं। एंगुलर वेलोसिटी 7 बाई 2 है तो इसकी वेलोसिटी आ गई, एंगुलर वेलोसिटी पता है, सर्कुलर पाथ की रेडियस पता है 1.6 साइन 60, तो v equals to omega, omega था अभी ओमेगा लिख देते हैं, r की वैल्यू हो गई 1.6 साइन 60 रूट थ्री बाय टू, और ओमेगा की वैल्यू कितनी आई थी अपनी 7 बाय टू, तो ये डेसिमल कैंसिल कर दो, टेन ले लो और ten eight four five two, तो fourteen root three by five ये इसकी वेलोसिटी है। Two point eight root three match हो रहा है। सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन कितना है, तो centripetal acceleration v square by omega square r बोल दें या वी स्क्वायर बाई आर बोल दो, ओमेगा स्क्वायर आर, आर की वैल्यू वही one point six cos sixty root three by two, तो ये आ गया forty nine into one point six divide by eight, eight से पॉइंट टू टाइम्स रूट थ्री, तो फोर्टी नाइन पॉइंट टू ये आ जाएगा नाइन पॉइंट एट रूट थ्री, ये भी सही है। तो अपने चारों जो ऑप्शंस है वो इसमें करेक्ट। तो सेक्शन डी में पहले क्वेश्चन पे आते हैं। मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस सेमी सर्कुलर डिस्क का मास एम है, रेडियस आर है, और इस गिवन एक्सिस के अबाउट हमें बोल रखा है इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कुछ one by four M R square A minus B by three pi ऐसा कुछ आना चाहिए। तो ए प्लस बी की वैल्यू कितनी होगी वो कैलकुलेट करें। तो देखिए इसमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो हमें पता है वो इस वाले एक्सिस के अबाउट हमें पता है। वो कैसे कि अगर ये कंप्लीट होता तो इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता, सेंटर वाले एक्सिस के अबाउट हाफ, और ये हो जाता है वन वन फोर्थ एम, एम अगर दोनों पार्ट का एम एम मास कंसीडर कर लूं तो एम आर स्क्वायर दोनों का मिला के, तो एक का कितना होगा इसका हाफ, तो इस एक्सिस का अबाउट इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया है one by four M R square, ये इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया है इस एक्सिस के अबाउट। पैरेलल एक्सिस और हम लगाते हैं तो सेंटर ऑफ मास के अबाउट लगाते हैं, ये सेंटर ऑफ मास नहीं है, सेंटर ऑफ मास यहां कहीं होगा। ये कुछ डिस्टेंस अगर हम एक्स कंसीडर कर लें तो एक्स की वैल्यू है four R by three pi, ये एक्स की वैल्यू। तो हमें इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता हो तो ये होता है आईसीएम और प्लस एमडी स्क्वायर ये है, तो ये ICM plus MD square इसके बराबर आता है, इसको डी बोलते हैं बी के लिए, डी की वैल्यू निकाल लेंगे एक्स के टर्म में। तो यहां पर आईसीएम या ये जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है one by four M R square, one by four M R square में आईसीएम वाला मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने के लिए या one by four M R square equals to ICM plus M D square, ठीक है, ये इधर से, और इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिख सकते हैं पूरा आर माइनस डी, तो ICM plus M R minus D whole square equals to I dash, जो हमें कैलकुलेट करना है, जो गिवन है इस तरह का कुछ।
तो क्या करूं, दोनों का डिफरेंस ले लो ताकि आईसीएम कैंसिल हो जाए। तो आगे कैलकुलेशन के लिए देखते हैं, तो I dash minus one by four M R square equals to difference लिया, ये पहले कैंसिल, और एम डी स्क्वायर इसके स्क्वायर में भी बनेगा, तो एक तो रहेगा M R square plus M D square cancel हो गया, माइनस का टर्म रह जाएगा टू एम आर डी, सही है, M R square plus M D square plus two M R minus two M R D, जिसमें एम डी स्क्वायर कैंसिल हो गया। तो I dash की वैल्यू आ जाएगी, वन फोर्थ ऐड करेंगे इसमें तो five by four M R square minus two M R D की वैल्यू लिखनी है, ये वैल्यू है एक्स और ये लाइन हॉरिजॉन्टल से बना रही थी थर्टी, ये देखिए डायग्राम में ये थर्टी थी, ये थर्टी है, हमें ये डिस्टेंस निकालनी है, तो एक्स ये एंगल है सिक्सटी, तो एक्स कॉस सिक्सटी डी के बराबर है और एक्स ये रहा, तो four R by three pi cos sixty one by two, यही हुआ four R by three pi cos sixty one by two, ये इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ गया। तो एम आर स्क्वायर अगर कॉमन ले लें तो बाकी टर्म है five by four minus two cancel हुआ, फोर बाय थ्री पाई, इस तरह का टर्म आया। अब ऑप्शंस देखें, हमें क्या दे रखा है, A minus B by three pi और कुछ फोर बाहर लिया हुआ है इसमें, फोर कॉमन भी ले रखा है तो फोर कॉमन ले लेते हैं एक बार, वन बाई फोर कॉमन लिया तो ये हो गया सिक्सटीन और ये हो रखा है वन, ठीक है। तो हमें फाइव सॉरी फाइव और बी सिक्सटीन इनको ऐड करना है, फाइव और सिक्सटीन हो गया ट्वेंटी वन, तो ए प्लस बी की वैल्यू अपनी आ गई ट्वेंटी वन के बराबर, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर हमें तीन पार्टिकल गिवन है, वन टू और थ्री केजी के, एक्स वाई प्लेन में। सेंटर ऑफ मास वन और टू का मिला के वन कॉमा सिक्स पे है, वन और टू का मिला के, और टू और थ्री का मिला के वन कॉमा टू पे है, वन और थ्री का मिला के फोर कॉमा फाइव पर। तो देखें जहां पे भी पार्टिकल दे रखे हैं वहां पे वन और टू, वन सपोज कहीं पे भी रहा होगा, टू कहीं पे भी रहा होगा, वन और टू के जी, ये मिला के वन कॉमा सिक्स पे इनका सेंटर ऑफ मास आ रहा है, मतलब इन दोनों को मिला के वन कॉमा सिक्स पे अज्यूम कर सकता हूं। फिर दूसरा बोल रखा है कि टू और थ्री के जी, टू और थ्री के जी जो है वो मिला के यहां कहीं है, जो बोल रखा है वन कॉमा टू पे।
ठीक है, मतलब इन दोनों को मिला के यहाँ पे कंसीडर कर सकता हूँ। वन और थ्री मिला के फोर कॉमा फाइव पे, तो ये यहाँ कुछ फोर कॉमा फाइव पे, तो इन दोनों को मैं यहाँ पे अज्यूम कर सकता हूँ। लेकिन अगर इन दोनों को अज्यूम कर लिया तो यहाँ पे टू के जी नहीं बचेगा, तो मैं क्या कर रहा हूँ, एक्स्ट्रा वन के जी, एक्स्ट्रा टू के जी, एक्स्ट्रा थ्री के जी भी ले लूं अगर, तो भी सेंटर ऑफ मास तीनों का मिला के, क्योंकि बाद में क्या पूछा हुआ है, कंप्लीट सिस्टम का सेंटर ऑफ मास, तो वन टू और थ्री का मिला के सेंटर ऑफ मास या इनके डबल का सेंटर ऑफ मास आना वही है पूरे सिस्टम का। तो अब ऐसे कंसीडर करते हुए इन दोनों को मिला के तो यहां पे अज्यूम कर लिया, इन दोनों को मिला के यहां अज्यूम कर लिया, और इस वन के जी और थ्री के जी को मिला के यहां अज्यूम कर लिया। ठीक है, इसका मतलब यहां पे अपना मास हो गया थ्री के जी, यहां पे मास हो गया फाइव के जी, यहां पे मास हो गया फोर के जी। ऐसे तीन मासेस दे रखे हैं, कोऑर्डिनेट दे रखे हैं, तो X C M equals to M one X one plus M two X two divide by sorry plus M three X three divide by M one plus M two plus M three, five eight four twelve, तो एक्स की वैल्यू आ गई सिक्सटीन और एट ये आ जाएगा twenty four divide by twelve, X coordinate आ गया two. Similarly Y coordinate calculate कर सकते हैं, वाई कोऑर्डिनेट आ जाएगा M one Y one eighteen, M two Y two ten, M three Y three twenty divide by mass जो पहले भी था वही ट्वेल्व, तो ये आ गया thirty eight divide by forty eight sorry divide by twelve, तो ये आ गया फोर। तो x प्लस वाई पूछा हुआ है इसमें, x प्लस वाई की वैल्यू आ जाएगी सिक्स, तो सिक्स इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले। नेक्स्ट क्वेश्चन में एक uniform rod mass one K G, length one K G, one metre sorry, horizontal smooth surface पे एक इंपल्स लगा दिया इस पे वन न्यूटन सेकंड का, एक एज पे normally to the rod, angular velocity of rod just after the receiving impulse. Horizontal surface पे रॉड रखा हुआ था, यहां पे इंपल्स लगा है इस पे, इंपल्स की वजह से इसमें पूछा हुआ है कि इसकी एंगुलर वेलोसिटी कितनी होगी, तो हम ये बोल सकते हैं कि सेंटर ऑफ मास के अबाउट, जैसे इंपल्स लगेगा इंपल्स के बाद सेंटर ऑफ मास के अबाउट रोटेट करेगा, किसी वेलोसिटी से जा रहा होगा, तो about centre of mass impulse लिख रहा हूं, angular impulse J into L by two, centre of mass के अबाउट एंगुलर इंपल्स लिख दिया आर क्रॉस जे, ये आ गया, equals to centre of mass के अबाउट एंगुलर मोमेंटम, ट्रांसलेशन की वजह से तो जीरो आएगा, केवल रोटेशन की वजह से मिलेगा, तो one by twelve M L square omega, ये हो गया, आई ओमेगा लिखा है सेंटर ऑफ मास के अबाउट। तो जे की वैल्यू गिवन है वन, लेंथ ऑफ रॉड था वन मीटर, equals to one by twelve, mass one, length one, square omega, तो ओमेगा की वैल्यू आ गई सिक्स रेडियन पर सेकेंड, तो ये सिक्स रेडियन पर सेकेंड इसकी वैल्यू। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ में एक इक्विलेटरल प्रिज्म दे रखा है, मास है थ्री रूट टू, मास है three root three by two और रफ हॉरिजॉन्टल सरफेस पे एक फोर्स एफ लगाया हुआ है, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन सफिशिएंट है ताकि ये स्लिप नहीं हो, तो टॉपल कर रहा है, मिनिमम फोर्स कितना चाहिए टॉपल करवाने के लिए वो पूछा हुआ है। तो देखिए जब टॉपल होगा तो इस वाले एज के अबाउट उठने लगेगा, तो इस वाले एज के अबाउट ये रोटेशन लेते हुए टॉर्क लिख सकता हूं। नॉर्मल इस वाले एज के अबाउट उठने लगेगा तो इस एज पे पहुंच गया, फ्रिक्शन इस एज पे पहुंच गया, एमजी सेंटर ऑफ मास पे लगेगा, फोर्स ऊपर वाले एज पे लग रहा है, ये फोर्सेस हो गए। इस वाले एज के अबाउट रोटेट करेगा तो जस्ट टॉर्क बैलेंस करते हुए लिख दें, इसका टॉर्क जीरो, इसका जीरो, एफ का टॉर्क आ जाएगा फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ये ए, ये ए, ये भी ए है, तो ये हाइट आ जाएगी ए थर्टी ले लो, तो A cos thirty, A root three by two, M G की ये डिस्टेंस आ जाएगी पूरे ए में से हाफ, ए बाई टू, तो एफ का टॉर्क आ गया F A root three by two, force into perpendicular distance, M G का टॉर्क उसको बैलेंस कर रहा होगा तो M G A by two, तो हमने टॉर्क इस वाले एज के अबाउट बैलेंस कर दिया है। पूछा है कितना फोर्स रिक्वायर्ड है, तो एफ की वैल्यू आ गई, ए कैंसिल हो गया, टू कैंसिल हो गया, एफ की वैल्यू आ गई M G by root three, G की वैल्यू टेन कंसीडर करनी है, एम की वैल्यू है थ्री रूट थ्री, तो three root three by two M की वैल्यू, जी की value ten divide by root three, root three से root three cancel, five into three fifteen, तो फिफ्टीन न्यूटन फोर्स लगाएंगे तो ये जस्ट टॉपल हो जाएगा या स्टार्ट हो जाएगा इस वाले पॉइंट के अबाउट टॉपलिंग करना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले, क्वेश्चन नंबर फाइव। फाइव में बोला है कि एक स्मॉल बॉल फॉल, फॉल हो रही है vertically downward four metre per second से, स्ट्राइक हुई इलास्टिकली एक इंक्लाइंड से, ये इंक्लाइंड दे रखा है, 45 डिग्री एंगल है इसका, ये वाला हॉरिजॉन्टल से, जो खुद 4 मीटर पर सेकंड से हॉरिजॉन्टली मूव कर रहा है। वेलोसिटी, किस वेलोसिटी से ये रिबाउंड होगा वो वेलोसिटी हमें कैलकुलेट करनी है। तो देखें अगर ये रेस्ट में होता, हैवी बोल रखा है इसको, मैसिव इंक्लाइंड है, तो अगर ये रेस्ट में होता तो ये जिस वेलोसिटी से आता, जितने एंगल पे आता उसी वेलोसिटी से उतने एंगल पे वापस लौट जाता, जैसे रिफ्लेक्शन होता है बिल्कुल वैसे ही। तो हम क्या करें, इसके रेस्पेक्ट में इसकी वेलोसिटी देख लेते हैं। तो इसके रेस्पेक्ट में देखने का मतलब इसको अगर हम रेस्ट में लाएं तो इधर की ओर फोर वेलोसिटी ऐड कर दो इसमें रेस्ट में लाने के लिए, तो इसके वेलोसिटी में भी फोर इधर ऐड हो जाएगा।
तो इसका मतलब ये हो गया कि अगर मैं इसको रेस्ट में कंसीडर कर रहा हूं तो ये फोर इधर फोर इधर, तो बिल्कुल बीच में से नेट रिजल्टेंट वेलोसिटी हो गई four root two, four root two, ये नेट रिजल्टेंट वेलोसिटी वर्टिकल से फोर्टी फाइव हो गया एंगल, बीच में से पास होगी रिजल्टेंट, इक्वल मैग्नीट्यूड थे। ये भी फोर्टी फाइव था तो ये हॉरिजॉन्टल से फोर्टी फाइव पे, ये वर्टिकल से फोर्टी फाइव पे, तो एक दूसरे से परपेंडिकुलर हो गए। तो परपेंडिकुलर सरफेस पे जिस परपेंडिकुलर वेलोसिटी आ रही है फोर रूट टू, तो फोर रूट टू से वापस चला जाएगा। तो ये इसकी velocity four root two metre per second. लेकिन ये तो कब है, इसके रिलेटिव, हमें एक्चुअल चाहिए, तो एक्चुअल के लिए मैं क्या करूं, इसको वापस उसकी खुद की वेलोसिटी दे दूं फोर, या फॉर्मूला लगा दो, तो एक्चुअल या विद रेस्पेक्ट टू ग्राउंड, ये तो विद रेस्पेक्ट टू वेज आ गया, विद रेस्पेक्ट टू ग्राउंड के लिए इधर की ओर फोर ऐड कर दो फोर्टी फाइव डिग्री पे, ये इसकी नेट वेलोसिटी हो जाएगी। तो दोनों कंपोनेंट पता है, या दो वेलोसिटीज है, इनका रिजल्टेंट निकालना है। तो A square sixteen into two thirty two, A square plus B square plus two A B cos theta, दोनों बीच में एंगल ये फोर्टी फाइव, इसका रूट ये नेट वेलोसिटी इसकी आ जाएगी। नेट वेलोसिटी में रूट टू कैंसिल हो गया, sixteen thirty two sixty four plus sixteen sixty four seventy four eighty, ये वैल्यू आ जाएगी। और रूट एक्स ही पूछा हुआ है, रूट एक्स में एक्स की वैल्यू पूछी है, तो एट्टी मीटर पर सेकेंड इसकी वेलोसिटी आ गई आफ्टर रिबाउंड ग्राउंड के रेस्पेक्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉलिड सिलेंडर है, मास एम रेडियस आर, और रिलीज कर दिया इस पोजीशन से, स्लिप नहीं हो रहा कॉर्नर पे, थीटा एंगल डिस्प्लेस हुआ और इस सरफेस को लीव कर दिया थीटा एंगल पे, तो cos theta x by twenty eight है, तो एक्स कितना है वो फाइंड करना है। तो देखें जैसे जैसे ये नीचे आएगा तो इसका एंगुलर वेलोसिटी या वेलोसिटी बोल सकते हैं इंक्रीज हो रहा होगा। तो जस्ट टॉपल होने की सिचुएशन में, सॉरी लीव करने की सिचुएशन में यहां से जो नॉर्मल लग रहा है वो जीरो हो जाएगा। ठीक, फोर्सेस और कौन कौन से हैं, एमजी, और सेंटर की तरफ इसका सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन होगा, ये हुआ। ये एंगल वर्टिकल से कॉर्नर थीटा एंगल डिस्प्लेस हुआ है, सॉरी थीटा एंगल डिस्प्लेस हुआ है, तो वही वर्टिकल से थीटा ये एंगल डिस्प्लेस हो गया। तो लीव करते टाइम पर मैं बोल सकता हूं कि mg cos theta minus normal, normal zero हो गया, equals to m v square by r या एम ओमेगा स्क्वायर आर बोल दो।
ये हो जाएगा। नॉर्मल जीरो कर दिया। अब यहां से कॉस थीटा की वैल्यू आएगी, तो अब देखें इसमें हम क्या कर रहे हैं, यहां पे वेलोसिटी निकालने के लिए मैं एनर्जी कंजर्वेशन इसमें लगा देता हूं। तो ये वाली इनिशियल सिचुएशन है और ये इसकी फाइनल सिचुएशन है। ये theta angle centre of mass rotate कर गया यहां से। सेंटर ऑफ मास पहले आर हाइट पे था, अब ये नीचे आ गया, तो सेंटर ऑफ मास की height R, angle theta, R cos theta, ये हाइट हो गई। तो वर्क डन बाय ग्रेविटी हो गया M G R minus R cos theta, या change in gravitational potential energy, और ये कन्वर्ट हो जाएगा इस एक्सिस के अबाउट पूरा रोटेट करता हुआ, तो काइनेटिक एनर्जी इस पॉइंट के about half rotational I, moment of inertia solid cylinder है, सेंटर के अबाउट होता है half M R square, edge के अबाउट आ जाएगा three by two M R square और ओमेगा स्क्वायर, ये आ गया, ठीक है। ओमेगा स्क्वायर यहां पे हमें क्या चाहिए, या तो ये लिख सकते थे या इसको एम ओमेगा स्क्वायर are भी लिख सकते थे। तो हमें ओमेगा स्क्वायर are की वैल्यू चाहिए, यहां से आर एक कैंसिल हो जाएगा, एम कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो गया four G one minus cos theta divide by three, एक एम कैंसिल हो गया, आर कैंसिल हो गया, बाकी वैल्यू रह गई ओमेगा स्क्वायर are, और यही हमें चाहिए था यहाँ पे। ये सब्स्टिट्यूट कर दिया, एम कैंसिल हो गया था, तो g cos theta equals to omega square R, four by three G one minus cos theta. तो देखें जी कैंसिल किया, three cos theta, four cos theta, minus का इधर आके सेवन कॉस थीटा, और इधर है क्या फोर, तो cos theta equals to four by seven. पूछा किसका वैल्यू है, एक्स बाई ट्वेंटी एट का, तो फोर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, तो ये हो गया इसकी वैल्यू, एक्स की वैल्यू यहाँ पे, तो फोर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया सिक्सटीन बाय ट्वेंटी एट। पूछा एक्स के वैल्यू, एक्स का वैल्यू यहाँ पे हो गया सिक्सटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट में एक पार्टिकल बोल रखा है सर्कुलर पाथ में एक मीटर के रेडियस में मूव कर रहा है, रेस्ट से स्टार्ट किया, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन जो है वो रूट थ्री टी के बराबर, टाइम के साथ वेरी हो रहा है। तो एक्सेलरेशन ऑफ पार्टिकल जब थर्टी डिग्री बना रहा होगा विद सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन, मतलब पार्टिकल सर्कुलर पाथ में रोटेट कर रहा है, एक तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होगा, सर्कुलर पाथ में सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन होगा। बोल रखा है कि इसका नेट एक्सेलरेशन जो है वो thirty degree with centripetal acceleration बना है, इधर नेट एक्सेलरेशन होना चाहिए थर्टी डिग्री होना चाहिए।
ठीक है, मतलब इसका कंपोनेंट और इसका कंपोनेंट इधर वाला ऐड हो जाए, दूसरा वाला कंपोनेंट कैंसिल हो जाना चाहिए। तो बोल सकता हूं कि इसका दूसरा कंपोनेंट ए सी, इधर आता cos sine component sine thirty equals to, इसका इधर आता साइन कंपोनेंट, इधर कॉस एटी कॉस थर्टी के बराबर हो जाना चाहिए। सही है, नेट एक्सेलरेशन इधर आने के लिए बाकी कंपोनेंट कैंसिल हो जाए। तो ये सिचुएशन है। तो पूछा हुआ है टाइम कितना लगेगा इसमें, तो टाइम की वैल्यू कुछ इस तरह से बोलती है N is power two by three, जिसमें एन की वैल्यू पूछी हुई। तो सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन लिखेंगे v square by r one by two, tangential acceleration बोल रखा है root three t cos thirty root three by two. ठीक है, अब यहां पर वेलोसिटी कैलकुलेट करने के लिए tangential acceleration rate of change of speed होता है, तो tangential acceleration root three t equals to rate of change of speed dv by d t. इधर ले जाके इंटीग्रेट करेंगे तो v की वैल्यू आ जाएगी t का integration t square by two, एक रूट थ्री, वैसे लिमिट रखनी है लेकिन इनिशियल जो है वो रेस्ट से स्टार्ट कर रहा है, इनिशियल वेलोसिटी जीरो है तो जीरो टू टी में ये वेलोसिटी एक्वायर कर ली, यहां पे रख दें we square by are, तो ये हो गया t की पावर फोर, स्क्वायर किया ये रह गया थ्री बाय फोर, ये we square by are एक बाई टू भी था, ये है equals to three t by two, three cancel हो गया, आर की वैल्यू रेडियस वन है, ये वन हो जाएगा, टू ए कैंसिल हो गया, तो यहां से टी कैंसिल होने के बाद t cube equals to four, r की वैल्यू वन रख दी, तो टी इक्वल्स टू, इसको टू का स्क्वायर बोलते तो टू की पावर टू तो था ही, इधर बाई थ्री और हो गया। हमें क्या पूछा हुआ है, n की पावर टू बाई थ्री, ये रहा टू बाई थ्री, n की वैल्यू आ गई टू। ठीक है, तो इसमें n की वैल्यू है टू। नेक्स्ट क्वेश्चन एट्थ, एक स्मॉल ब्लॉक है मास वन के जी, रेस्ट में एक लाइट स्ट्रिंग से रखा हुआ है स्मूथ इंक्लाइंड प्लेन पर, और ये जो है जेड जेड एक्सिस के about angular velocity two radian per second से रोटेट कर रहा है। ठीक है, ये पूरा सिस्टम। तो ब्लॉक जो है उसकी डिस्टेंस बता रखी है one by root three from the point O, O से one by root three distance पे ये डिस्टेंस बता रखी है। तो बताना है कि इसके अंदर टेंशन फोर्स कितना है। तो देखें ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बनाया, फोर्सेज है डाउनवर्ड एमजी, इंक्लाइन की वजह से नॉर्मल, स्ट्रिंग की वजह से पीछे की ओर टेंशन फोर्स, ये रोटेट करवा रहे हैं, या तो सेंटर की तरफ सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन लिख दो या बाहर की ओर centrifugal force m omega square, omega दे रखा है, आर डिस्टेंस, आर हो गया ये डिस्टेंस।
जबकि ये डिस्टेंस हमें गिवन है, ओ से जो डिस्टेंस है इसकी वो वन बाई रूट टू है और ये 45 डिग्री एंगल है, तो वन बाई रूट टू का साइन फोर्टी फाइव, तो one by root two sine forty five, ये वन बाई टू आ जाएगा, ये वन बाई टू है। तो देखिए टेंशन फोर्स कैलकुलेट करना है, इस डायरेक्शन में इक्वेशन लिख दो, mg का कंपोनेंट सारे एंगल 45 ही है, तो mg का इस डायरेक्शन में कंपोनेंट हो गया mg cos या sin 45 by root two equals to m omega square r, r की वैल्यू है वन बाई टू और इसका कंपोनेंट भी 45 कॉस या साइन बाई रूट टू और प्लस टी। तो mg का इधर वाला कंपोनेंट इनसे बैलेंस हो रखा है। अब मास ब्लॉक का है वन के जी, ओमेगा की वैल्यू है टू, तो आगे लिखते हैं वन, जी की वैल्यू टेन कंसीडर कर लें बाय रूट टू, इसको इधर ले गए वन, ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा की वैल्यू थी टू, टू रेडियन, तो ये हो गया four by two by root two, ये वन था और ये इक्वल्स टू टी आ गया, ठीक है। ये रह गया टू, तो टेन माइनस टू ये आ गया एट बाय रूट टू, इतना टेंशन फोर्स आ गया। अब वैल्यू क्या पूछी हुई है, थर्टी टू की power one by x, thirty two की पावर, तो इसका स्क्वायर कर देता हूं एक बार मैं, तो ये हो जाएगा सिक्सटी फोर डिवाइड बाय टू की पावर स्क्वायर किया है तो वन बाय टू रहेगा, तो ये आ गया थर्टी टू, तो ये वैल्यू इसके बराबर आ रही है। तो पावर पूछी हुई है कि one by x, one by x है तो वन बाई एक्स में एक्स की वैल्यू हो गई टू, तो जो एक्स की वैल्यू पूछी हुई है वो टू के बराबर है। एट्थ के बाद next question ninth, question number nine में एक पार्टिकल सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है, 18 मीटर रेडियस है, एंगुलर वेलोसिटी टाइम के साथ वेरी हो रही है, ओमेगा नॉट वन बाई नाइन बोल रखा है, तो एक्सेलरेशन बताना है पार्टिकल का थ्री सेकंड पे कितना होगा। तो एक्सेलरेशन अगर लिखें तो एक्सेलरेशन के दो पार्ट हुए पार्टिकल में, सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन और टेंजेंशियल, स्क्वायर करके ऐड कर दूं। सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन आ जाएगा ओमेगा स्क्वायर आर, ओमेगा ये रहा, स्क्वायर करेंगे इनटू आर, रेडियस है 18, ये तो एक्सेलरेशन हुआ और उसका स्क्वायर है। और टेंजेंशियल एक्सेलरेशन ओमेगा को डिफरेंशिएट करेंगे d omega by d t, वो ओमेगा नॉट होगा, वो अल्फा, तो इसको मैं लिख सकता हूं अल्फा, अल्फा इंटू आर 18, इसका स्क्वायर।
तो ये इसका नेट एक्सेलरेशन है। ओमेगा नॉट की वैल्यू ओमेगा स्क्वायर यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, पावर फोर है जबकि, तो ओमेगा की वैल्यू है वन बाई नाइन, तो ये हो गया one by nine square eighty one, time three बोल रखा है, थ्री का square nine into eighteen square plus omega one by nine into eighteen का स्क्वायर और पूरे की power one by two, two times nine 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 से टू टाइम्स, तो ये रहेगा टू का स्क्वायर फोर, ये रहेगा टू का स्क्वायर फोर और पूरे की पावर वन बाई टू, ठीक है। तो ये वैल्यू आ गई एट, पूछा हुआ है टू रूट टू में, तो टू एट है ये eight root two, sorry eight root eight, root eight को मैं बोल सकता हूं टू रूट टू के बराबर। तो यहां पर वैल्यू x की वैल्यू आ जाएगी, x की वैल्यू आ गई है यहाँ पे टू, टू एक्स पूछा है, फोर वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो इसी के साथ ये अपना पेपर का डिस्कशन कंप्लीट होता है, ठीक है। Thank you.